Hey guys, this is Pawan and you're watching Study Skills Success. Then guys, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी एस्पिरेंस के साथ NEET और JEE पोस्टमोन को लेकर कुछ एक important information शेर करने वाला हूँ. Then guys, क्या हो रहा है कि इस pandemic situation में यहाँ करोना के cases दिन भर में 10,000 से भी उपर मिल रहे हैं और total cases के अगर बात की जाए तो वो दो लाग से भी उपर हो चुके हैं ऐसे में examinations को conduct government, MHRD और NTA दवारा conduct करवाय जा रहा है यानि कि जो BST nursing वगरा के exams है, M's के entrance exams हो गए MD, MS के, उनके भी exams को conduct करवाय जा रहा है कल उनके admit card भी आगे और उनके exam date भी announce कर दी गी है exam तो conduct करवाना ये गलत बात नहीं है, exam तो एक ना दिक एक दिन होने ही है लेकिन इस situation में conduct करवाना जहां students अपने गर से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं ऐसे में वो उस exam center पे exam देने जाएंगे जहां कि उन्हें सबसे जादा खत्रा है करोना वैरस की चपेट में आने का तो ये थोड़ा गलत बाता है हाला कि जो एम सकेंटर से exam देने वाले medical के जो कुछ एक students थे जो कि जिनकी duty hospital वगरा में थी और जुनको 14 days के quarantine period में रखा गया है और नीट और जही जैसे exams की भी exam date announce कर दी गई है कि जही का जो एक्जाम है वह आपका 18-23 जुलाई यानि कि 18-23 जुलाई जही का जो एक्जाम है वह 26 जुलाई को conduct करवाए जाएगा ऐसे मैं अपने को क्या करना चाहिए देखिए अपने को जितनी अपने से कोशिश हो पाई उतनी हमने की है हमने MHRD को tweet तक किया लेकिन tweet का उन्होंने reply दी कुछ हद तक दिया लेकिन पूरा complete रिक्के से उन्होंने अभी तक नहीं बताया है तो simply अब आपको क्या करना है आपको एक mail करना है NTA को देखिए mail जो को आप करेंगे वो postponed से लिडिएट को कोई भी mail नहीं करना है आपको किसी भी प्रकार की ऐसी information उसमें अंटर नहीं करनी है जो की पोस्पोन से लिडिएट हो आपको क्या करना है मैं आपको एक format दिखा देता हूँ या पर आपको format शो हो रहा होगा या फिर आपको नीचे वीडियो की description में इसका format शो हो रहा होगा जो उपर वाला section मैंने cut किया हुए ना उपर वाला section आपको same रखना है वो same आपको रखना है section नीचे वाले subject वे नीचे जो अपने पूरी details लिखते है mail से related उसमें आपको क्या करना है उसमें आपको एक चीज लिखनी है देखिए अब चीज क्या लिखनी है उसके बारे में अमलताता हूँ आपको चीज लिखनी है कि आपका नाम क्या है second आप कहां से बिलोंग करते है ठीक है ज्यान से सुनिए आपका नाम second आप कहां से बिलोंग करते है third आप जहां से भी बिलोंग करते है उस area की current situation क्या है उस situation की मलब जो आपका current area है वो किस zone में आता है जो quarantine zone हो गया है containment zone second आपका red zone, orange zone, green zone यह चार zone है विसे पांच zone रखे गये हैं एक offer zone भी रखा गया है तो उसके details अभी तक मुझे भी नहीं पता है तो simply चार zone लीजिए इन चार zone में से आपका area किस zone में आता है वो zone लिखना है आपको और उसके बाद लिखना है कि क्या उस zone से बाहर निकल कर आप अपने गर से बाहर निकल कर क्या आप अपने exam center में exam देने जा सकते हैं या फिर से 15 km के area में होगा ऐसे भी students हैं जिनके exam center जो है वो उनसे काफी दूर है जैसे कि मैं मेरा जो hometown है उससे exam center कम से कम 60-500 km दूर है तो मैं इस situation में वहां पे exam देने नहीं जा पाऊंगा तो आपको क्या लिखना है सबसे पहले आपका नाम आप कहां से बिलॉंग करते हैं थर्ड आपको आपका जो area है वो किस zone में आता है और fourth आप क्या नीटोर्स यही का exam देने जा पाएंगे या फिर नहीं बस इतना आपको mail करना है उसके बाद जो भी आपका reply रहता है उस mail के respect में जो भी NTA की तरफ से reply आता है ठीक है तो वो आपको मुझे WhatsApp पे message करना है WhatsApp नंबर तो मैं पूरा format आपको नीचे description में दे रहा हूं यहां पर भी format शो हो रहा है आपको लेकिन मैं description में भी format दे दूँगा पूरा आपको अब mail के एंटिय के mail ID क्या है एंटिय के official website पर मिल जाएगी website पर नहीं जाना नीचे description में उनकी mail ID दे दूँगा ठीक है तो mail ID यहां पर भी शो हो रहे होगी तो यहां पर भी मैं शो कर देता हूं और नीचे description में आपको mail ID शो हो रही होगी तो description में आप mail ID देख सकते हैं उस पर कोने करवाता है तो हमें हमारे पास कोई option भी नहीं है हमें exam देने जाना पड़ेगा अब सुरक्षा की जिम्मेदारी वह उनकी होगी कि students की किस परकार से सुरक्षा की जाए हमारा काम था कोशिश करना हम जितनी हम से हो सकी उतनी कोशिश कर चुके हैं और यह last step हम उठा रह करिएगा अगर आप सभी students मेरे साथ है तो वीडियो को like कीजिएगा ज्यादा से ज्यादा आपने दोस्तों तक share कीजिएगा और चैनल पर नहीं हो चैनल को subscribe जरूट कर लीजिएगा बाकि इसके उपर जो भी response रहता है इसके उपर मैं एक separate video बनाऊगा तो मिलते हैं उसी व